नमस्कार, आप सभी देख रहे हैं MP Tak और मैं हूं आपके साथ आकांक्षा ठाकुर। MP Tak एक बार फिर दर्शकों के बीच आ गया है मौसम का हाल लेकर। देखिए, मध्य प्रदेश में अब सर्दियां दस्तक देने लगी हैं। हाल के दिनों की बात करें तो पिछले 24 घंटे में सबसे न्यूनतम तापमान रात का नीमच में रिकॉर्ड किया गया है, जिसके बाद अब माना जा रहा है कि मध्य प्रदेश में सर्दियां दस्तक देती हुई दिखाई दे रही है। वहीं अगर बारिश की बात करें तो मध्य प्रदेश में अभी भी हल्की हल्की बारिश का सिलसिला जारी है। अगर हम बात करें बालाघाट, छिंदवाड़ा, बैतूल, हरदा इन जिलों की, तो यहाँ पर हल्की बौछारें पड़ती हुई दिखाई दे रही है। वहीं दर्शकों को बता दें कि मौसम विभाग का अनुमान है कि क्योंकि इस बार मध्य प्रदेश में बारिश औसत से अधिक रही, ऐसे में मध्य प्रदेश में सर्दियां भी कड़ाकेदार पड़ेंगी। मौसम विभाग का मानना है कि मध्य प्रदेश में नवंबर की शुरुआती सप्ताह से ही ठंडी का मौसम शुरू हो जाएगा, तापमान में गिरावट दर्ज की जाएगी। फिलहाल कई इलाकों में धूप खिली हुई है, लेकिन आने वाले समय में तापमान लगातार गिरता हुआ दिखाई देगा। वहीं अगर अभी की बात करें तो मध्य प्रदेश में मौसम विभाग के अनुसार शाम का तापमान गिरता हुआ दिखाई दे रहा है। रात में तापमान जो है वो लगातार गिर रहा है, जिसके चलते अब सर्दियां भी मध्य प्रदेश में दस्तक देती हुई दिखाई देगी। वहीं इस बार मौसम विभाग का मानना है कि मध्य प्रदेश में न्यूनतम तापमान कड़ाके की ठंड के चलते काफी ज्यादा गिर सकता है। कुछ इलाकों में माइनस में भी टेम्परेचर जाने का अनुमान मौसम विभाग ने जाहिर किया है। वहीं आपको बता दें कि फिलहाल मध्य प्रदेश में ग्वालियर चंबल से लेकर महाकौशल संभाग तक कुछ जगहों पर हल्की बारिश फिलहाल देखने को मिलेगी। हालांकि अलर्ट ग्रीन जारी किया गया है, लेकिन गरज के साथ बिजली गिरने की भी अनुमान मौसम विभाग ने जारी की है। मौसम को लेकर जो भी अपडेट होगा MP Tak आप तक लेकर आएगा। मध्य प्रदेश की तमाम खबरों के लिए बने रहिए MP Tak के साथ।